डार्क मैटर ब्रहमांड में सबसे रहस्यमय और रोमाचक घटनाओं में से एक है यह एक hypothetical form of matter है जो प्रकाश या किसी भी अन्य electromagnetic radiation से interact नहीं करता जिससे इसे पता लगाना और अध्ययन करना मुश्किल हो जाता है इसके बावजूद खगोल शास्त्री यह मानते हैं कि डार्क मैटर ब्रहमांड के मास का एक महत्वपूर्ण अंश है जो गैलेक्सियों और अन्य ब्रहमांडिय संरचनाओं के निर्मान और विकास में एक महत्वपूर्ण भूमी का निभाता है माना जाता है कि डार्क मैटर ब्रहमांड में लगभग 85% मात्रा में मौजूद है डार्क मैटर को नौन बैरियोनिक माना जाता है जिसका अर्थ होता है कि यह साधारन पदार्थ की तरह प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या इलेक्ट्रॉन से नहीं बनी डार्क मैटर की सटीक प्रकृती अभी भी अज्यात है लेकिन समझाया जाता है कि यह गैलेक्सियों और अन्य ब्रहमांडिय संरचनाओं के गठन और विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है उन्हें संग्रहीत रखने के लिए अतरिक्ट गुरुत्वाकर्शन बल प्रदान करता है इसी तरह एंटी मैटर भी एक चीज है जो डार्क मैटर से अलग होती है एंटी मैटर खासताओर पर विजिबल मैटर की तरह ही होती है लेकिन उनमें अपोजिट इलक्ट्रिकल चार्जिस होते हैं ये कन एंटी प्रोटॉन और पॉजिट्रॉन या एंटी इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं जब particles एंटिपार्टिकल्स से मिलते हैं तो एक विश्खोट होता है जो दो तरहेकी वस्तूओं को रद्द कर देता है क्यूंकि हम ऐसी दुनिया में रहते हैं जो मैटर से बनी है और इस दुनिया में एंटी मैटर बहुत कम है वरना कुछ नहीं बचा होता भौतिक विद्याविदों के पास वास्तव में एंटी मैटर बनाने की ख्षमता होती है डार्क मैटर के अस्तित्व को पहली बार 1930 के दशक में स्विस एस्ट्रोनॉमर फ्रिट ज्विकी द्वारा प्रस्तावित किया गया था उन्होंने अन्दाज लगाया था कि गैलेक्सी के कोमा क्लस्टर में विजिबल मैटर उस गुरुत्वाकर्शन बलकी जिम्मेदारी को संतुलित करने के लिए परियाप्त नहीं थे उन्होंने सोचा कि कुछ द्रिश नहीं होने के बावजूद ऐसा कुछ अन्देखा पदार्थ होना चाहिए जो अतिरिक्ट गुरुत्वाकर्शन खींच प्रदान कर रहा हो और इसी तरह डार्क मैटर का जन्म हुआ तब से डार्क मैटर के अस्तित्व के बारे में अनेक अध्ययनों ने सबूत प्रदान किये हैं उनमें से एक सबसे प्रभावशाली सबूत कॉस्मिक माइक्रोवेव बैक ग्राउंड रेडियेशन की अध्ययन से मिलता है जो डिग बैंड से बची हुई रेडियेशन की अध्ययन है इस रेडियेशन का विशलेशन करके वैज्यानिकों ने प्रारंभिक ब्रहमांड में पदार्थ के वितर्ण का एक नक्षा बनाने में सफलता पाई इस नक्षे से पता चलता है कि ब्रहमांड की संरचना डार्क मैटर के बिना नहीं हो सकती, क्योंकि इससे गैलेक्सियों को एक साथ रखने के लिए आवश्यक अतरिक्त गुरुत्वाकर्शन बल प्रदान करता है Study of the Rotation Curves of Galaxies के अध्ययन से डार्क मैटर के होने का एक और सबूत मिलता है Rotation Curve एक ग्राफ होता है जो दिखाता है कि गैलेक्सी में तारों की गती गैलेक्सी केंदर से दूरी के साथ कैसे बदलती है गुरुत्वाकर्शन के नियमों के अनुसार गैलेक्सी के संटर से दूर वाले तारे धीमी गती से घूमने चाहिए जबके संटर के पास वाले तेजी से हालां की अध्यैनों से पता चलता है कि गैलेक्सियों में तारे केंदर से दूर या पास हों वे लगभग एक ही गती से चलते हैं इसे केवल डार्क मैटर के अस्तित्व से समझाया जा सकता है जो तारों को एक स्थिर गती में रखने के लिए अतरिक्त गुरुत्वाकर्शन बलप्रदान करता है इस बात के बावजूद की इतने सारे अविडन्स होने के बाद भी वैग्यानिक अभी भी डार्क मैटर के बारे में ज्यादा कुछ नहीं जानते एक possibility यह भी हो सकती है कि Dark Matter Weekly Interacting Massive Particles Wimps से बनी हो जो कमजोर परमानू बल और गुरुत्वाकर्शन के साथ काम करते हैं लेकिन Electromagnetic बल के साथ नहीं एक और संभावना है कि Dark Matter Axiants से बनी है जो Hypothetical Particles है और Particle Physics में एक समस्या को हल करने के लिए पहली बार प्रस्तावित किया गया था जिससे CP Problem कहा जाता है उसकी प्रकृती के बावजूद Dark Matter वैज्यानिकों को आकरशित करती है और जनता की कलपना को जीतती है यह Astrophysics और Cosmology में सबसे बड़े अनसुलजे रहसियों में से एक को रिप्रिजन्ट करती है और जवाबों की खोज इन छेत्रों में अनुसंधान को चलाती रहती है Dark Matter को डिटक्ट करने के लिए कई सारे Experiments और Observations चल रहे हैं और जैसे जैसे Technology आगे बढ़ती है हम शायद इस प्रतिष्थित पदार्थ के बारे में कुछ प्रकाश डाल पाएं Dark Matter की खोज एक ही घटना नहीं थी बलकि धीरे धीरे बढ़ती प्रमाणों के आधार पर एक Gradual Realization थी जब Fritz Zwicky ने 1930 के दशक में Dark Matter के अस्तित्व की पहली प्रस्तावना की तो उनके विचारों को संदेहास्पद और मजाकिया रूप में स्विकारा गया हालांकि दशकों के बाद जब Dark Matter की उपस्थिती के लिए अधिक से अधिक प्रमान एकत्र हुए तब वैज्ञानिक इस विचार को अधिक गंभीरता से लेने लगे आज एस्ट्रोफिजिसिस्ट्स और कॉस्मोलोजिस्ट्स डार्क मैटर के अस्तित्व को स्विकार करते हैं और इसकी प्रकृती और गुनों की खोज इन शेत्रों में सबसे सक्रिय शोध शेत्रों में से एक है वैज्ञानिक डार्क मैटर के रहस्यों को खोलने और ब्रहमान्ड को समझने में एक गहराई तक पहुँचने की उम्मीद से उत्साहित हैं डार्क मैटर एक ऐसा विशय है जो हमारी जानकारी एवन समझ के बावजूद एक रहस्य ही बना हुआ है अगले किसी वीडियो में हम इस विशय पर और गहराई से चर्चा करेंगे ताकि हम इस रहस्यमय बस्तु को और बहतर समझ सकें और इसके बारे में आपको अधिक जानकारी दे सकें कर दो और गहा है झाल झाल